चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ मैथ्स की एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि हमने ड्रॉ करना है रफ स्केच। तो यहाँ पर जो भी हमको दिया गया है उसके लिए हमने रफ स्केच ड्रॉ करना है, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स, आपने याद रखना है कि जब भी हम रफ स्केच तैयार करते हैं, किसी भी फिगर का जब हम रफ स्केच तैयार करते हैं तो हम मेजरमेंट करके, नाप जोक करके उस फिगर को ड्रॉ नहीं करते, उसको हम रफली ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पर भी हमने रफली स्केच ड्रॉ करना है, ठीक है। तो चलिए ए पार्ट पर आते हैं। ए पार्ट में हमसे कहा गया है कि एक ट्राइंगल है एबीसी, ठीक है, एक ट्राइंगल है एबीसी और इस ट्राइंगल एबीसी में बीई जो है वो एक मीडियन है। तो चलिए सबसे पहले हम ट्राइंगल एबीसी का एक रफ स्केच तैयार कर लेते हैं। तो ये बना लिया हमने रफली ट्राइंगल एबीसी, ठीक है। यहां पर ए है, यहां पर बी है एंड यहां पर सी है। आप एबीसी कहीं पर भी लगा सकते हो, ठीक है। क्योंकि मुझे मीडियन बीई बनाना था तो मैंने जो वर्टेक्स बी है इसको ऊपर बना लिया। तो ये बन गया हमारा एक रफ स्केच ट्राइंगल एबीसी का। अब क्योंकि हमने बीई मीडियन ड्रॉन करना है इस ट्राइंगल एबीसी में, तो हम क्या करेंगे, बी वर्टेक्स से, इस बी वर्टेक्स से जो अपोजिट साइड एसी है इसके मिड पॉइंट को, इसके मिड पॉइंट को मिला करके एक लाइन ड्रॉन करेंगे। और जैसे ही हम इस बी वर्टेक्स से इस अपोजिट साइड एसी के मिड पॉइंट को मिला करके, एसी के मिड पॉइंट को इस बी वर्टेक्स से मिला करके जब एक लाइन ड्रॉन करेंगे तो वो बन जाएगा हमारा मीडियन बीई, ठीक है। अब क्योंकि हमारा मीडियन बीई है तो जो ये अपोजिट साइड है एसी, इसके मिड पॉइंट को हम ई लेंगे, ठीक है। एंड हम बी से ई को मिला करके एक लाइन ड्रॉन कर लेंगे और जैसे ही हम ये लाइन ड्रॉन करेंगे तो ये जो बनेगा हमारा बीई, ये क्या होगा, मीडियन होगा, ठीक है। आपने याद रखना है ए से लेके ई तक एंड ई से लेके सी तक ये बराबर है। ई जो है वो एसी का मिड पॉइंट है, हमने एसी के मिड पॉइंट ई को बी से मिला करके एक लाइन ड्रॉन कर लिया तो ये बन गया हमारा मीडियन बीई, ये बन गया मीडियन बीई। तो ये आ गया हमारे ए पार्ट का फाइनल आंसर, ठीक है। ये आ गया हमारे पास में ए पार्ट का फाइनल आंसर। चलिए अब हम क्वेश्चन के बी पार्ट को सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन के बी पार्ट में हमसे कहा गया है कि हमारे पास में एक ट्राइंगल है पीक्यूआर और इस ट्राइंगल पीक्यूआर में पीक्यू एंड पीआर एल्टीट्यूड्स हैं, ठीक है। तो आपने याद रखना है कि इस बी पार्ट में हमसे कहा गया है कि एक ट्राइंगल है पीक्यूआर और इसमें पीक्यू एंड पीआर एल्टीट्यूड्स हैं, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स, इस ट्राइंगल पीक्यूआर में दो एल्टीट्यूड्स हैं, एक है पीक्यू एंड दूसरा है पीआर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक राइट ट्राइंगल तैयार करेंगे, ठीक है। तो हम एक राइट ट्राइंगल बना लेते हैं।
यहां पर लगाएंगे हम P, और ये हो गया हमारा Q, और ये हो गया हमारा R। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये जो PQ है ना वो साइड PR पर 90 डिग्री पर है। ये जो PQ है, अगर मैं इसको थोड़ा सीधा कर दूं तो PQ जो है वो PR के ऊपर परपेंडिकुलर होगा, यहां पर 90 डिग्री है तो परपेंडिकुलर होगा, ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर है। इसी प्रकार से जो PR है वो PQ के ऊपर परपेंडिकुलर है, क्योंकि यहां पर 90 डिग्री बन रहा है तो ये भी इसके ऊपर परपेंडिकुलर है और ये भी इसके ऊपर परपेंडिकुलर है। तो हमने देखा कि इस ट्राइंगल PQR में, ठीक है, तो हम लिखेंगे इन ट्राइंगल PQR, इस ट्राइंगल PQR में जो PQ है वो तो PR के ऊपर परपेंडिकुलर है, PQ जो है वो परपेंडिकुलर ऑन PR है, और इसी प्रकार से जो PR है ना वो PQ के ऊपर परपेंडिकुलर है, और जो PR है वो PQ के ऊपर परपेंडिकुलर है ना। तो हमने देखा कि इस ट्राइंगल PQR में हमारे पास में दो परपेंडिकुलर्स आ गए, एक आ गया PQ, एक ये PQ है जो कि PR के ऊपर परपेंडिकुलर है, और दूसरा है PR, दूसरा है PR जो कि PQ के ऊपर परपेंडिकुलर है। तो ये दोनों के दोनों जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं, जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं एक ट्राइंगल में, जब हम एक ट्राइंगल में परपेंडिकुलर्स ड्रॉन करते हैं तो वो क्या होते हैं, एल्टीट्यूड्स होते हैं। तो ये जो PQ है वो भी एल्टीट्यूड है, किसके ऊपर एल्टीट्यूड है, PR के ऊपर, और जो PR है वो PQ के ऊपर अल्टीट्यूड है। तो हम लिखेंगे देयरफॉर यहां पर इस ट्राइंगल में जो PQ and PR है ना आर एल्टीट्यूड्स, ये लोग दोनों के दोनों एल्टीट्यूड्स हैं। हाँ, तो सिंपली कितने आराम से हमने देखा कि अगर हमारे पास में एक राइट ट्राइंगल है, इस प्रकार से एक राइट ट्राइंगल है, तो ये वाला साइड इसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा, ये वाला साइड इसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि यहां पर 90 डिग्री है, इसलिए ये वाला इसका एल्टीट्यूड होगा, है ना, और ये वाला इसका एल्टीट्यूड हो जाएगा ना। तो यानी कि यहां पर इस ट्राइंगल में हमारे पास में दो एल्टीट्यूड्स आ गए, ठीक है, जो कि यहां पर हमने लिख करके भी दिखा दिया ना। तो ये आ गया हमारे पास में बी पार्ट का फाइनल आंसर। चलिए अब हम सी पार्ट को सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब देखिए सी पार्ट में हमने एक रफ स्केच तैयार करना है ट्राइंगल एक्स वाई जेड का, जिसमें वाई एल जो है एक एल्टीट्यूड है, लेकिन ट्राइंगल के एक्सटीरियर में है, ट्राइंगल के बाहर है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, एक रफ स्केच तैयार करना है ट्राइंगल एक्स वाई जेड का, जिसमें वाई एल एक एल्टीट्यूड होगा, जरूर वाई एल एक एल्टीट्यूड होगा, लेकिन ट्राइंगल के एक्सटीरियर में, एक्सटीरियर में होगा, ट्राइंगल के बाहर होगा, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, हम यहां पर एक ट्राइंगल बनाते हैं। अब हम इस प्रकार का एक ट्राइंगल ड्रॉन करेंगे, ठीक है। अब यहां लिखेंगे एक्स, यहां लिखेंगे वाई, एंड यहां पर लिखेंगे हम लोग जेड।
ठीक है, अब देखो ये एक्स जेड बेस मान करके इसको आगे हम एक्सटेंड कर देते हैं, इसको आगे हम बढ़ा देते हैं। एक्स जेड को बेस मान करके इसको आगे हम एक्सटेंड कर देते हैं और यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉन करते हैं, ठीक है। तो ये हमने परपेंडिकुलर ड्रॉन कर लिया इस बेस के ऊपर, और ये क्या है, ये वाई एल है, हाँ ये वाई एल है, और वाई एल जो है इस बेस के ऊपर यहां पर परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है तो यहां पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर हमारे पास में एक ऐसा ट्रायंगल आ गया एक्स वाई जेड, एक ऐसा ट्रायंगल एक्स वाई जेड यहां पर हमारे पास में आ गया जिसका एल्टीट्यूड उसके बाहर है, ठीक है ना। इस ट्रायंगल का जो ये एल्टीट्यूड है वाई एल, वो ट्रायंगल के बाहर है, है ना। तो यहां पर हमने एक ऐसा ट्रायंगल एक्स वाई जेड बना लिया जिसका एल्टीट्यूड वाई एल उसके एक्सटीरियर में है, उसके बाहर है। तो इस प्रकार से आप बना करके इस सी पार्ट के डायग्राम को दिखा सकते हो, ठीक है। तो यहां पर सी पार्ट के लिए रफ स्केच तैयार हो गया। तो ये आ गया हमारे पास में सी पार्ट का फाइनल आंसर। तो स्टूडेंट्स आपने याद रखना है कि अगर हमारे पास में एक ऐसा ट्रायंगल है जो कि थोड़ा तिरछा है, थोड़ा तिरछा ट्रायंगल है, तो आपने क्या करना है, उसके बेस को, ये जो बेस है इसको आगे प्रोड्यूस करना है और जो ऊपर वाला वर्टेक्स है उससे इस बेस के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉन कर लेना है। तो इस प्रकार से हमारे पास में जो ट्रायंगल है उसका बाहर एल्टीट्यूड बन जाएगा, ये बाहर वाला एल्टीट्यूड, एक्सटीरियर एल्टीट्यूड हमारे पास में आ जाएगा, ठीक है ना। इस बात को आपने अच्छी तरीके से याद रखना है। और ये आ गया हमारे पास में सी पार्ट का रफ स्केच। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।